गाइस हेलो पिंगो 27 के येट अनदर एक एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूँ विकास गुप्ता। Gupta G photography में आप लोगों ने बहुत सारे फ़ोटोज़ आपने देखे हमारे पहले एपिसोड में और बहुत सारा आप लोगों का कमेंट्स, लाइक्स एंड एप्रिसिएशन मिला, इसके लिए थैंक यू वेरी मच. और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आज हम अपने मोबाइल से नाइट मोड ऑन करके किस तरह से एक बहुत ही अट्रैक्टिव फ़ोटो खींच सकते हैं। यस, मैंने आप लोगों को बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने मोबाइल से वाइड एंगल कैमरा से एक बेहतरीन फ़ोटो कैसे ले सकते हैं। Due to bad weather, rainy season चल रहा है, इसलिए मैं आउटडोर में नहीं जा पाया, इसलिए वाइड एंगल कैमरा से कुछ फ़ोटो नहीं ले पाया। नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन बारिश ख़त्म होने के बाद शाम हो गई थी, तो मैंने सोचा कि चलो नाइट मोड में ही एक वीडियो बनाते हैं। Let's start.
स्वागत तो करो हमारा।
दोस्तों, हर फ़ोन में आजकल नाइट मोड आ रहे हैं, यानी कि आप रात में अपने फ़ोन के उस नाइट मोड को ऑन करके जहां पर लो लाइट रहती है उसके साथ बहुत ही अच्छी तरीके से एक फ़ोटो ले सकते हैं। बट मैं आपको बताऊं कि नाइट मोड वेरीज करता है आपके फ़ोन पर भी। यस, अगर आपका फ्लैगशिप लेवल का कोई फ़ोन है, यानी कि थर्टी फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड में अगर आप नाइट मोड का फ़ोटो ले रहे हैं और वहीं आप एक टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड के रेंज में अगर आप एक नाइट मोड जो कि नाइट्स के बहुत सारे आ, नाम उसके आते हैं, अगर उसमें आप फ़ोन फ़ोटो लेते हैं तो येस, डिफरेंस यहाँ आपको पता चलता है। Just because of of processor. Processor high range के फ़ोन्स में बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत ही स्मूथ एंड क्रिस्टल फ़ोटोज़ आते हैं नाइट मोड में। यहाँ पर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। यस, मैंने पहले वीडियो में बताया था कि अगर आप कोई भी मोबाइल से फ़ोटो लें वो कोई मैटर नहीं पड़ता, लेकिन नाइट मोड जब आप फ़ोटो लेंगे तो यहाँ पर एक डिफरेंस आ जाता है। दोस्तों, बहुत लोग नहीं समझते हैं कि नाइट मोड में किस तरह से फ़ोटो ले। अगर उनको लगता है कि यस, मेरे फ़ोन में नाइट मोड में अच्छी तरह से फ़ोटो नहीं आ रही है, यानी कि बहुत सारे लाइट्स नहीं आ रहे हैं और फ़ोटो काफ़ी अच्छी तरीके से नहीं आ रही, उसमें ग्रेन्स आ रहे हैं, you can use pro mode. Yes, आप अपने फ़ोन में प्रो मोड या मैनुअल मोड भी जिसको कहते हैं, उसके साथ भी आप एक अच्छा फ़ोटो ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आप मैनुअल या प्रो मोड में आप फ़ोटो ले रहे हैं, यानी आपके मोबाइल में ये ऑप्शंस नहीं है, तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर आप प्रो मोड या मैनुअल मोड में फ़ोटो ले रहे हैं तो यस, आपको कुछ दो चीज़ें आपको याद रखनी होगी। फर्स्ट आपको ये है कि आपका आईएसओ बहुत ही कम रहे, यानी कि जितना आईएसओ आप बढ़ाएंगे उसमें ग्रेन्स आ जाते हैं, वो फ़ोटो काफ़ी अट्रैक्टिव नहीं होती है।
और दूसरा ये है कि आप अपने शटर स्पीड्स को बहुत ही मतलब थोड़ा रखें, आप खुद एडजस्ट करें फ़ोटो लेकर, तब आपको बहुत ही ईजी समझ में आ जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट टिप्स ये है कि आप जब भी कोई नाइट मोड में फ़ोटो लें, डेफिनेटली आपका लाइट सोर्स रहे, यानी कि अगर पूरा ब्लैक रहेगा तो वो फ़ोटो आप खींचेंगे उसमें कुछ ऑब्जेक्ट्स भी नज़र नहीं आएंगे और फ़ोटो भी क्लियर नहीं आएगा। तो मेक श्योर जब आप फ़ोटो लें, यानी कि अगर मैं यहाँ खड़ा हूँ तो अगर सामने से अगर लाइट्स आ रही है तो डेफिनेटली एक लाइट सोर्स रहे, अगर साइड से भी आए या ऊपर नीचे किसी भी डायरेक्शन में एक लाइट सोर्स रहना चाहिए, तभी आपका फ़ोटो बेहतरीन आ पाएगा। एंड नेक्स्ट ये है कि आ, आप जब भी नाइट मोड में फ़ोटो लें, डेफिनेटली वहाँ पर आपका जो मोबाइल का कैमरा है तो आपको एक डायरेक्शन देगा, हैंड जो है स्टडी रखना चाहिए। तो अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है, अगर आप फ़ोटोज़ नहीं ले पा रहे हैं स्टडी हैंड से, तो definitely you will use tripod. Tripod आपको मिनिमम थ्री फोर हंड्रेड से लेकर फाइव थाउजेंड के रेंज में बहुत ही ज़बरदस्त ट्राईपॉड्स आपको मिल जाएंगे। उसकी मदद से आप बहुत ही स्टडी एंड एक अच्छे फ़ोटोज़ ले सकते हैं। तो बेसिकली ये रहा नाइट मोड में फ़ोटो हम किस तरह से खींच सकते हैं। आई हैव सम सैम्पल्स, मैंने आपको दिखाए भी। तो नेक्स्ट वीडियो में मोबाइल फ़ोटोग्राफी के कैमरा में और भी बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं, यानी कि माइक्रो मोड और माइक्रो फोटोग्राफी, आपका वाइड एंगल तो है ही, एंड स्लो मोशंस, ये सब भी वीडियोस मैं आपको धीरे धीरे एक एक एपिसोड में आपको बताऊंगा। लेकिन आपको अगर मेरे कंटेंट में कुछ इन्फॉर्मेशन लगा, यानी कि इन्फॉर्मेटिव लगा, तो definitely likes, comment and subscribe. Thank you for watching me.